Students, today we will do grammar portion class 5th chapter 3rd parts of speech. ठीक है बेटा, पार्ट्स ऑफ स्पीच की अगर हम बात करते हैं तो ये कितने काइंड्स होते हैं इसके, इसको कितने भाग में डिवाइड किया गया है, ये एट नंबर होते हैं। The parts of speech are eight in numbers. Okay, और जैसा कि आप जानते हो, as we know a sentence is a group of several words, है ना। Each of these words play a different role in the sentence. सबके अलग-अलग रोल होते हैं ना, प्ले करते हैं अलग-अलग तरीके से, वो अपने रोल को प्ले करते हैं, ठीक है। And some of these words denote people or places while some other denote the action. कुछ तो प्लेसेस को शो करते हैं, कुछ एक्शन बताते हैं, क्रिया बताते हैं, दैट इज़ टेकिंग प्लेस, अलग-अलग अपना जगह ले लेते हैं, है ना। जैसे आप जानते हो सब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, वर्ब क्या होता है, है ना। Some words describe qualities of other words while still others are used just like link different word together. कुछ कुछ, अ, जो होते हैं वर्ड्स वो डिस्क्राइब करते हैं क्वालिटीज़ को अदर वर्ड्स के, है ना। इसी तरीके से मैंने, अ, पार्ट्स ऑफ स्पीच का जो है पूरा, अ, एक वीडियो भी बनाया हुआ था जो मैंने शुरू शुरू में सेंड किया था, फिर से मैं अगेन सेंड कर दूँगी उसको, उसको ज़रूर से पढ़िएगा ना, उसमें डिटेल में मैंने सारी चीज़ें समझाई हुई हैं। जैसे मैं एक वर्बली थोड़ा सा बता दे रही हूँ कि कितने पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं आपके। देखिए नाउन है, नाइन, नाउन क्या होता है, नेमिंग वर्ड होता है ना। प्रोनाउन क्या होता है, सब्सटीट्यूट्स फॉर नाउन, है ना, जो नाउन की जगह पे यूज़ होता है, है। नाउन तो होता है, noun is the name of person, place or thing, आपको पता होगा ये, है ना। प्रोनाउन क्या होता है, pronoun is, uh, a word use in place of a noun, ठीक है, वो उसकी जगह यूज होता है। जैसे दिस इज माई मदर ना, तो या ऐसे कह लेते हैं सी इज़ अ टीचर, तो सी जो है, अगर वहाँ पे होता कि, अ, रमा इज़ अ टीचर या गीता इज़ अ टीचर, तो हम वहाँ पे, अ, प्रो-, अ, नाउन को यूज़ कर रहे थे, यानी रमा क्या है, नाउन है, गर्ल है तो क्या हो गया, नाउन। लेकिन अगर रमा की जगह हम शी कर लेते हैं, सी इज़ अ टीचर, तो शी जो हो गया वो आपका क्या है, वो हो गया रिप्लेसमेंट ना प्रोनाउन का, ठीक है ना, मतलब नाउन की जगह प्रोनाउन को हमने यूज़ कर दिया शी के तरह, ठीक है। फिर देखिए एडजेक्टिव, एडजेक्टिव क्या है, क्वालिफाइज नाउन और प्रोनाउन। नाउन और प्रोनाउन को जो क्वालिफाई करता है, है ना, उसको क्या बोलते हैं, एडजेक्टिव बोलते हैं। जैसे मैं एग्जांपल एक बात करती हूँ, he is a brave boy, ठीक है, तो he is a brave boy, देखो he is a brave boy means होता है कि वह एक बहादुर लड़का है, ठीक है। तो वह लड़का है, लेकिन कैसा लड़का है, बहादुर है। तो बहादुर क्या है, ये उस लड़के की विशेषता को शो कर रहा है ना। डू यू अंडरस्टैंड? आप एक बार वीडियो ज़रूर से देखिए बच्चों, आपको क्लियर हो जाएगा। तो ब्रेव यानी कि लड़का जो है वो बहादुर है, तो लड़का क्या है आपका, नाउन है, और नाउन के, नाउन को वो क्या कर रहा है, डिस्क्राइब कर रहा है ना, एडजेक्टिव हो गया यहाँ पे। ब्रेव क्या हो गया आपका, एडजेक्टिव हो गया। ओके, सो वर्ब क्या है बेटा? डूइंग वर्ड्स है। वर्ब जैसे आप जो कार्य को करते हो, है ना, जैसे स्लीपिंग, ईटिंग, रीडिंग और भी जितनी चीज़ें हैं जो आप करते हो, जंपिंग, जितनी चीज़ें आप करते हो वो क्या होता है? डूइंग वर्ड्स। वर्ब को बोलते ही हैं डूइंग वर्ड्स ना। जैसे मान लो अगर हम कहते हैं कि आ, आ, सो, Soni is jumping into the pool, तो वो वो जंप कर रही है, यानी पुल में करने क्या जा रही है, जंप कर रही है, तो कोई कार्य कर रही है ना, तो वो क्या हो गया? डूइंग वर्ड हो गया, ठीक है। अब यहाँ आते हैं एडवर्ब पे, तो ये क्या है? मॉडिफाइंग वर्ड्स, ठीक है। जैसे अगर हम कहते हैं कि adverb is a word that describes a verb, adverb ना, ये क्या बोलता है? वर्ब और एडवर्ब को डिस्क्राइब करता है या एडजेक्टिव को, ठीक है, तीनों को ये डिस्क्राइब्स करता है ना। It's tells us about the way somebody does something. जैसे कि अगर हम एक बात करते हैं कि ही रैन ना, वो दौड़ता है, लेकिन क्या फास्ट, बहुत तेज़ दौड़ता है, तो ये किसको मॉडिफाई कर रहा है? वर्ब को। दौड़ना क्या हो गया? वर्ब है ना। जैसे मैंने बताया कि डूइंग वर्ब है, डूइंग वर्ड्स जो होते हैं वो वर्ब होते हैं, ठीक है। तो दौड़ना आपका क्या हो गया? ये आपका वर्ब हो गया, और इसको मॉडिफाई कैसे कर रहा है ये? एडवर्ब, और फास्ट जो हो गया वो आपका एडवर्ब हो गया, ओके। प्रीपोजिशन जैसे आप यूज़ करते हो, denote the position of noun और pronoun in relation to something else, मतलब कि प्रीपोजिशन जो होता है वो कनेक्ट करता है ना। जैसे कि Soni is jumping into the pool, मैंने अभी ये बात कही है, इन टू कहाँ जंप कर रहा है? पूल में ना। In to, in, near, on, under, behind, जितने ये सारे वर्ड्स होते हैं वो किसको शो करते हैं? ये आपके प्रीपोजिशन को शो करते हैं, ओके। एंड कंजक्शन की बात करते हैं। कंजक्शन जो होता है वो लिंकिंग वर्ड होता है बेटा, जैसे एंड, और, बट, है ना। जैसे conjunction is a word which joins word or sentences, they are also called the linking word. उसको लिंकिंग वर्ड बोलते हैं बच्चों ना। जैसे अगर हम बोलते हैं कि two and two make four ना, तो दो और दो जोड़ कौन रहा है बीच में? एंड जोड़ रहा है ना, तो ये क्या हो गया? दो और दो मेक फोर, ठीक है। Then आपका लास्ट एक आता है इंटरजेक्शन। इंटरजेक्शन बेटा होता है कि interjection shows a sudden feelings like surprise, pain और प्लेजर, ओके। जैसे आप कहते हो ना ओ गॉश, या बोलते हो एलोश ना, we we wait we defeat the match ना, तो हम मतलब मैच को क्या हो गया, मैं हम मैच हार गए, एलॉस, या ही is no मोर, मतलब दुख की बात है कि वो नहीं रहा अब, तो ये क्या है? दुख है, है ना। उसका सिंबल बेटा ये होता है, ये ऐसे ये सिंबल होता है, तो अभी हम समझ जाते हैं कि ये इंटरजेक्शन शो कर रहा है, ठीक है, ओके। अब आते हैं हम एक्सरसाइज पे।
देखिए एक्सरसाइज में हमारा फर्स्ट एक्सरसाइज क्या है, एक्सरसाइज है कि मैच करना है इनको। प्रोनाउन जैसा कि अभी हम लोग पढ़े हैं बस उसी को शो करना है, करना है, ठीक है। तो प्रोनाउन क्या है, वर्ड्स दैट रिप्लेस नाउन, ये फर्स्ट हो गया। सेकंड नाउन है तो नेम, नाउन क्या हो जाएगा बेटा आपका, नाउन जो है वो हो जाएगा नेमिंग वर्ड। नाउन क्या हो जाएगा, नेमिंग वर्ड हो जाएगा। वर्ब, वर्ब है आपका डूइंग वर्ड, ठीक है। एडजेक्टिव बेटा क्या है, एडजेक्टिव जैसा कि हम जानते हैं, इसमें सर्च करते हैं, वर्ड्स that qualify nouns और प्रोनाउंस, है ना। और एडवर्ब क्या है, मॉडिफाई करता है वर्ड्स, एडजेक्टिव और एडवर्ब को, ठीक है। प्रीपोजिशन जैसा कि अभी हम लोगों ने पढ़ा है, प्रीपोजिशन आपका है words that relate noun और प्रोनाउन टू अदर वर्ड्स, ठीक है। कंजक्शन क्या है, लिंकिंग वर्ड है, लिंकिंग वर्ड आपका ये हो गया। और इंटरजेक्शन क्या है, एक्सप्रेस सडन फीलिंग्स, ठीक है। अच्छे से इसको फिर से देख के उसको आपको सामने सामने जो है एरो ना लगा के आप वन ऐसे लिख सकते हो। देखिए मैं बता रही हूँ, आप जो है सामने सामने नंबर वन जैसे है प्रोनाउन का, तो प्रोनाउन के आगे वन ऐसे कर सकते हो, नाउन के आगे टू ऐसे करके लिख सकते हो, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा क्या है, देखिए which parts of speech are the words given in red, write the blank. अब जो रेड में दिया हुआ है उसको हमें शो करना है। अब देखिए इन, ये क्या है, इन जो है ये क्या कर रहा है, नाउन प्रोनाउन जो वर्ड्स है उसको रिलेट कर रहा है ना, जोड़ रहा है। तो जैसे देखिए ये क्या है, प्रीपोजिशन है बेटा, P R E P O S I S, P R P R E P O S I T I O N S, ठीक है, प्रीपोजिशन, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, प्लीज़ स्पीक क्लियरली, ये क्लियरली क्या हो गया, एडवर्ब हो गया, ठीक है। फिर रोहित वियर्स ग्लासेस, वियर्स आपका क्या हो जाए, वर्ब यानी डूइंग वर्ड है। फिर elephant is the large but, अब बट क्या है आपका, कंजक्शन हो जाएगा बेटा, ठीक है, कंजक्शन। ध्यान से इसकी स्पेलिंग देख लीजिएगा अगर कंफ्यूजन होगी, C O N G U N C T I O N S. फिर हुर्रा, अब देखिए ये सिंबल से आप क्लियर हो जाओगे कि इंटरजेक्शन है, ठीक है। Interjection I N T E R G E C T I O N S, interjection. Rahul name है तो नाउन हो जाएगा। All the players are very tall, tall क्या है आपका, एडजेक्टिव हो जाएगा, A D J E C T I V E S, adjective.
नेक्स्ट क्या है, he is reading, ये क्या हो जाएगा बेटा, ही जो है नाउन की जगह आया है तो प्रोनाउन हो जाएगा, P R O N O N O U N. Okay, next देखिए इसमें क्या है, बोल रहे हैं कि circle the adverb, underline the verbs in the following sentence. इसमें वर्ब, एडवर्ब को सर्किल करना है और अंडरलाइन वर्ब को करना है। तो वर्ब यानी डूइंग वर्ड फॉट हो गया आपका, वर्ब हो गया, ब्रेवली को हम सर्किल कर देंगे। सेकंड क्या है, द डॉग बार्किंग, बार्किंग हो जाएगा आपका वर्ब, फेयर्सली हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा एडवर्ब। थर्ड है राहुल आस्क्ड स्केटेड ब्यूटीफुली, स्केटेड हो जाएगा आपका वर्ब, ब्यूटीफुली हो जाएगा आपका एडवर्ब। ठीक है, देन नेक्स्ट हमारा है bird, four number four, bird are singing sweetly, तो सिंगिंग आपका हो जाएगा क्या, वर्ब हो जाएगा, अंडरलाइन स्वीटली हो जाएगा आपका adverb. It is raining heavily, raining कर देंगे आप अंडरलाइन, हैवली को कर देंगे adverb. The king ruled, ruled को कर देंगे अंडरलाइन, वॉइजली को कर देंगे circle. The candle burn, burn को कर देंगे अंडरलाइन, क्विकली को कर देंगे सर्कल। रैन को करेंगे आप अंडरलाइन, फास्ट को करेंगे सर्कल। साइनिंग को करेंगे अंडरलाइन, ब्राइटली को करेंगे सर्कल। स्पोक को करेंगे अंडरलाइन एंड ट्रूथ को करेंगे सर्कल। ठीक है, फिर नेक्स्ट बेटा हमारा क्या है, नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे जो है ब्रैकेट्स में दिए हुए हैं फॉर्म, उसको जो है आपको सही फॉर्म करके लिखना है। Write the correct form of the word given in the brackets. Follow my advice, तो इसको एडवाइस ही लिखना है आपको। ठीक है, A D V I C E, ठीक है, A D V I C E जैसे लिखना है इसको ऐसे लिखना है, एडवाइस हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है it is advice, it is advice, यहाँ भी एडवाइस ही लिखेंगे हम। फिर यहाँ पे है ऊटी इज, तो यहाँ करेंगे मोस्ट ब्यूटीफुल, ठीक है, M O S T most beautiful, B E A U T I F U L, most beautiful. ठीक है, फोर में you must practised, P R A C T I S E D, practised हो जाएगा। ठीक है, your math lesson. Number five, control your laughing, L A U G H I N G, laughing students. The teacher asked him कर देंगे, ही की जगह ना him, H I M him, to be punctual. She is a famous, F A M O U S, famous dancer. The teacher shouted loudly, L O U D L Y, loudly at him. Slow and steady wins the race कर देंगे ना, रेसिंग नहीं, R A C E race. Shakespeare was a great dramatist कर देंगे ना, ड्रामा है ये, टी आई एस टी उसमें ऐड कर देंगे। ठीक है, ओके, नेक्स्ट बेटा यहाँ पे क्या है, कंजक्शन को हमें अंडरलाइन करना है, प्रीपोजिशन और कंजक्शन को, ठीक है। तो सर्कल करना है, सॉरी। तो the cat is under, under है, इसको कर देंगे। फिर इसमें एंड को क्या करेंगे हम, कंजक्शन जो है आपका, कंजक्शन को हम कर, हमें करना है अंडरलाइन और प्रीपोजिशन को सर्किल। तो ये है कंजक्शन और ये है प्रीपोजिशन इन। उसके बाद मनु एंड, एंड है आपका कंजक्शन और एट है आपका preposition. The Jack is good at sport but poor in his studies ना, तो बट को करेंगे अंडरलाइन और इन को कर देंगे हम सर्कल। फिर Jeeta is standing before, after and in, ठीक है ना, बिफोर आफ्टर भी आपका आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम कर लेते हैं। Then आगे देखते हैं, आगे क्या है हमारा। Okay, frame your own sentences using the following pronouns. मतलब कि आपको जैसे ये वर्ड्स दिए हुए हैं, ठीक है, इन वर्ड्स को आपको करना क्या है, इन वर्ड्स को आपको ऐड करना है, ठीक है, और एक सेंटेंस को क्लियर करना है, यानी बनाना है आपको। ओके, तो देखिए कैसे आप अपने वर्ड्स में भी बना सकते हो बच्चों, ठीक है। जैसे है योर, तो योर पेन इज़ रेड हमने लिखा है यहाँ पे ना, तो आप ऐसे भी अपने वर्ड्स भी आप लिख सकते हो एग्ज़ाम वगैरह में, ठीक है। Your pen is red. Ours, we all remember ours but yours is missing, हमने ये लिखा है, ठीक है। फिर mine, he is mine, M I N E mine, ठीक है, ही इज़ माइन। फिर क्या है हिम, तो यहाँ क्या करेंगे, द टीचर, द टीचर, एक मिनट हम थोड़ा सा इसमें पेंसिल वो हो गया है, तो आप कह सकते हो द टीचर साउटेड, या तो द टीचर स्कॉल्डेड मी, है ना, या फिर कर सकते हो the teacher shouted loudly at me, at him या एट मी, नहीं हिम करना है, सॉरी हिम, एट हिम कर देंगे यहाँ पे, ठीक है, समझ में आ रहा है। फिर देम, प्लीज़ फॉरगिव देम, मतलब उन्हें माफ़ कर दीजिए, प्लीज़ फॉरगिव देम, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा क्या है, correct the following sentence, rewrite them in the blanks given, ठीक है। ये फ्रेम जो वर्ड्स है इसमें आप अपने से भी बेटा ऐड कर सकते हो, जैसे मैंने बोला है, लेकिन जो है आप चाहो तो इसमें अपने वर्ड्स यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए है correct the following sentence and rewrite them in blanks. Gosh, देखिए अपोजिट थोड़ा दिया हुआ है, we have on the match, gosh दिया हुआ है। तो यहाँ पे क्या है, गॉश का मीन्स क्या होता है, दुख को प्रकट करना है ना, गॉश, ठीक है। तो हम यहाँ पे कर सकते हैं कि gosh we have lost L O S T we have lost the match ठीक है, क्या करेंगे? We have lost the match oh no I the food is very tasty तो फ़ूड टेस्टी है तो अच्छे से बोलेंगे ना। यहाँ लिखेंगे oh no the food is not tasty ध्यान रखना, यहाँ पे अपोजिट है, इसको हमें अपने वर्ड्स में क्लियर लिखना है, ठीक है? Well done friends you played really bad कभी कोई कहता है, बहुत अच्छे बच्चों, बहुत ख़राब खेले हो। नहीं ना? तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? Well done friends you played really well ठीक है ना? रियली गुड कर सकते हैं, ठीक है? फिर thank God he was not saved तो यहाँ लिखेंगे क्या? Thank God he was saved ना? कभी ऐसे कहते हैं, अरे भगवान बड़ा अच्छा हुआ thank God भगवान जी धन्यवाद, वो तो बचा ही नहीं नहीं ना? Thank God he was saved my goodness just remember it तो यहाँ लिखेंगे my good goodness I just forget it नहीं मैं तो भूल ही गई, ठीक है? ये ध्यान रखिएगा। फिर ट्रू फॉल्स है यहाँ पे। There are eight parts of speech in grammar true a sentence may have no nouns false a sentence may not have any kinds of verb false वो preposition tells the location of noun in a sentence true adverb modifies verb adjective and adverb also true ठीक है तो ये चैप्टर जो है आपका कंप्लीट होता है यहाँ पे। फिर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे कंसल्ट कर सकते हैं। Okay bye bye.